सो आज के सेशन में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर को समझने वाले हैं, जो आज भी कंटिन्यू रहेगा और कल भी कंटिन्यू रहेगा। और मतलब अगर आज के लेक्चर को आपने अच्छे से समझ लिया तो आपकी अकाउंटिंग थोड़ी सी ठीक हो जाएगी। अगर आपकी अकाउंटिंग वीक है तो थोड़ी सी ठीक हो जाएगी। कुछ बच्चों को ये वाला लेक्चर पहले से बहुत अच्छे से आता होगा, कुछ को नहीं आता होगा। तो मैं तो ये मान के चलता हूं कि आप में से किसी को कुछ नहीं आता या कुछ बच्चों ने इसको पहले देख लिया होगा। तो हर बार नया कॉन्सेप्ट हम लेते हैं हमारे इस बेसिक क्लास में। तो आज मैं आपको जो समझाने वाला हूं, कैश बेसिस और अक्रूअल के बीच में कन्वर्जन सिखाने वाला हूं। अक्रूअल बेसिस कि हम कैश बेसिस अकाउंटिंग को कैसे अक्रूअल बेसिस में कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब टॉपिक का कंक्लूजन ये है कि आपको इतनी माइन्यूटली चीजें अच्छे से समझ में आ जानी चाहिए कि ये जो टॉपिक है ये इंटायर जर्नी में आपको हेल्प करेगा कि हम cash basis of financial statement को अक्रूअल बेसिस में कैसे कन्वर्ट करें। और इसके अंदर हम बहुत सारे कॉन्सेप्ट को सीखेंगे जिसमें हम ऑलरेडी सीख चुके होंगे। प्रीपेड एक्सपेंसेस, आउटस्टैंडिंग, अनअर्न्ड, उसके बाद अक्रूड इनकम। मतलब पूरे दो घंटे का जो लेक्चर होगा, अगर आपने इसको समझ लिया तो ये मान के चलिए कि बैलेंस शीट डेट के एडजस्टमेंट की सारी की सारी जनरल एंट्री आपकी क्लियर हो जाएगी। और मैं आपसे पूछूंगा तो कितने स्टूडेंट पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट है कि सर इसमें से अगर आप हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ लेंगे तो हम बता देंगे। है क्लास में ऐसे कोई स्टूडेंट जिनको अपनी बेसिक अकाउंटिंग के ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस है कि यस सर? कितने स्टूडेंट जरा हैंड रेस करें, मैं उनसे जरूर क्वेश्चन पूछूंगा। मैं देखना चाहता हूं कितने स्टूडेंट ऐसे कॉन्फिडेंट हैं जो ये कह सकते हैं कि सर इसके ऊपर हम सारी जनरल एंट्री बता देंगे। क्लास में पहले उन स्टूडेंट के नाम देख लेना चाहता हूं मैं जिनको कॉन्फिडेंस है। सो एक आध दो स्टूडेंट ही दिख रहे हैं, मतलब कॉन्फिडेंस तो किसी में नहीं है, क्योंकि सर सबको पता है, क्योंकि अगर हमने हैंड रेस कर दिया तो सर ने तो फिर बहुत टेक्निकल टेक्निकल क्वेश्चन पूछ लेना है। तो मैं तो परफेक्शन का मतलब यही होता है ना। तो सबसे पहले आपको एक कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, बैलेंस शीट डेट।
तो आपको ये हंड्रेड परसेंट पता होना चाहिए कि अक्रूअल और कैश बेसिस, और स्पेसिफिकली मैं थोड़ा सा यहाँ पे यूएससीपीए स्टूडेंट्स को बोल रहा हूँ कि वन सिम्स आना श्योर है इसमें से। जब सीपीए का फार बच्चे पढ़ते हैं, एक सिमुलेशन आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा। मतलब आज के इस लेक्चर को आप इतना डिटेल मान के चलिए, आज के और कल के लेक्चर को, कि हम इतना स्लो पढ़ेंगे कि आपके हर वो क्वेश्चन का आंसर आज आपको मिल जाएगा। मतलब ये जो दो घंटे के लेक्चर हैं आपको पूरा चैप्टर ही समझा देंगे, मतलब आपसे गलतियाँ नहीं होगी, इसलिए स्लो चलूँगा और इतने ज्यादा कॉम्बिनेशन इसके अंदर मैं रखने वाला हूँ कि आपको सारी चीजें समझ में, मतलब जो मेरे जीवन का अनुभव है अकाउंटिंग का, वो पूरा यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो इस लेक्चर की स्पीड बढ़ाकर देखना, जो बच्चे, कई बच्चे अगर उसमें देखेंगे एलएमएस में तो उसमें स्पीड बढ़ाने का ऑप्शन है, वहाँ से देख लेना। अगर यूट्यूब पे भी अपलोड करूँगा तो वो लोग भी बच्चे इसको स्पीड बढ़ाकर देखें, क्योंकि मैं बहुत स्लो चलने वाला हूँ, क्योंकि एक कॉम्प्रिहेंसिव लेक्चर में हम इसको कवर करने वाले हैं। तो सर अक्रूअल का मतलब ये होता है कि इनकम आप अर्न बेसिस पे रिकॉर्ड करते हैं और एक्सपेंसेस आप इनकर्ड बेसिस पे। ये बात सबको समझ में आती है कि इनकम हमने अर्न कर ली, अगर हमने इनकम को अर्न कर लिया तो हमें उसको रिकॉर्ड करना है, और एक्सपेंसेस को अगर हम इनकर्ड करते हैं तो रिकॉर्ड करते हैं। ये कॉन्सेप्ट होता है एक्रूअल कॉन्सेप्ट। और कैश बेसिस का एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि अगर एक्चुअल में रिसिप्ट होगी तो रिकॉर्ड करना है और एक्चुअल में पेमेंट करेंगे तो रिकॉर्ड करना है। ये सिंपल सा लॉजिक है। लेकिन कई बार जब इसमें more than one year involve हो जाता है, मोर देन वन ईयर, तो स्टूडेंट्स को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है। मोर देन वन ईयर मतलब आपके ये बेसिक्स, तो हम एक एक एग्जाम्पल लेंगे और एक नहीं ऐसे कम से कम पाँच से सात एग्जाम्पल लेंगे। हम हमारे दो ईयर का एग्जाम्पल ले रहे हैं, 2022 एज वेल एज 2023। ये दो ईयर हमने साइड में लिख लिए। ठीक है सर, आपने 2022 यहाँ लिख लिया और यहाँ पे 2023 लिख लिया। और लेट से हम स्टार्ट करते हैं पहले एक्सपेंसेस की अकाउंटिंग से, एक्सपेंसेस अकाउंटिंग। ठीक है, तो हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं 2022 से। लेट से हमने एक प्रॉपर्टी रेंट पर ली है और वो ले ली हमने फर्स्ट जनवरी 2022।
अब हम यहाँ पे थोड़ा सा कंपनी की पॉलिसी भी डिस्कस कर रहे हैं। कंपनी की पॉलिसी को समझना बहुत जरूरी कि सर कंपनी की पॉलिसी क्या है। कंपनी की पॉलिसी ये है कि वो जो भी एक्सपेंसेस पे करती है उसको एक अकाउंट में डेबिट कर देती है, अकाउंट में डेबिट कर देती है, उसका नाम है एक्सपेंडिचर अकाउंट। ठीक है, उस जो भी एक्सपेंडिचर पे करती है उसको एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट कर देती है। ठीक है, और ईयर एंड पर एडजस्टमेंट एंट्री पास कर लेते हैं। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगा जिसका आप सटीक आंसर देंगे अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो। ईयर एंड पर एक्सपेंसेस के टाइम पर कौन सी दो जनरल एंट्री एडजस्टमेंट हो सकती? दो एडजस्टमेंट, दो, दो एडजस्टेड एंट्रीज के नाम आपको सोच के बताना है। मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है कि सर ईयर एंड पर एक्सपेंडिचर के समय कौन सी दो एडजस्टमेंट जनरल एंट्री हो सकती है? आप अपना नॉलेज लिख सकते हैं, गलत होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, सही होगा तो अच्छी बात है। लेकिन अगर आपका दिमाग इतना काम करता है कि नहीं एडजस्टमेंट एंट्रीज ईयर एंड पर होती है तो उसके नाम क्या हो सकते हैं, तो सबसे पहले ये बात क्लियर होनी चाहिए आप। तो सर एक हो सकती है प्रीपेड से रिलेटेड, प्रीपेड एक्सपेंसेस से रिलेटेड, और दूसरी हो सकती है जिसको हम अक्रूड एक्सपेंसेस के नाम से बोलते हैं। इसके अलावा और कोई एडजस्टमेंट की एंट्री हो नहीं सकती। एक्सपेंसेस में दो ही चीज चलती है, प्रीपेड और अक्रूड। ये बात आपको क्लियर हो गई। एक्सपेंसेस, तो हम इसको बोले एक्सपेंसेस एडजस्टमेंट। बात समझ में आ रही? क्योंकि मैंने आपको पूरा डिटेल समझाना इसलिए स्लो चल रहा हूं, मतलब मैं आपको भूमिका बना बना के कहानी सुना सुना के समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो सर प्रीपेड मतलब करंट एसेट्स और अक्रूड मतलब करंट लायबिलिटी, यही हो सकता है सर। तो हमने क्या समझा सर कि हम समझ रहे हैं एक्सपेंसेस की अकाउंटिंग। हम क्या समझ रहे हैं? एक्सपेंसेस की अकाउंटिंग को डिस्कस कर रहे हैं। और कंपनी की एक सिंपल सी पॉलिसी है कि वो जो भी एक्सपेंडिचर होता है उसको एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट कर देती है और ईयर एंड पे एक एडजस्टमेंट एंट्री पास कर लेती है। कितने लोगों को क्वेश्चन समझ में आ गया पहले तो वो हैंड, हैंड रेज कर दो।
सबसे इंपॉर्टेंट टास्क यही है समझना कि क्या बोलना चाह रहे हैं सर। यही समझ में नहीं आएगा तो फिर हम दिमाग नहीं लगा पाएँगे। तो सर इसको और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने के लिए हम लिख भी देते हैं, ट्रांजेक्शन लिख देते हैं। जैसे लेट से कंपनी ने जब एक प्रॉपर्टी रेंट पे ली, उनका रेंट था, रेंट कितना था, थाउजेंड डॉलर पर मंथ। तो कंपनी ने एक रेंट पे प्रॉपर्टी ली है और कंपनी ने उठाकर सीधे फिफ्टीन थाउजेंड का पेमेंट कर दिया। बोले यार हम तो सीधे पंद्रह हजार डॉलर की पेमेंट कर देते हैं, हमको नहीं मालूम क्या हिसाब किताब। और कंपनी की पॉलिसी क्या है बताइए, कंपनी की पॉलिसी के अकॉर्डिंग जनरल एंट्री क्या कर दी उन्होंने? सबसे पहले तो ये बताओ, as per the policy of the company क्या एंट्री कर दी? आपको सबसे पहले कंपनी की पॉलिसी समझ में आना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन करते समय क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। क्या कंपनी की पॉलिसी है? तो सर कंपनी की पॉलिसी थी, सिंपल सी बात है, एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट कर देते हैं वो, expenditure account debit to cash, fifteen thousand उन्होंने तो डेबिट कर दिया एज पर दी पॉलिसी। बात समझ में आ गई सर? ये फर्स्ट जनवरी को ही उन्होंने पे कर दिया। अब थर्टी फर्स्ट दिसंबर को उन्हें एक एंट्री और पास करनी पड़ेगी। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्या जनरल एंट्री पास करनी चाहिए कायदे से कंपनी को? कैश ले लो बैंक ले लो, बात एक ही है। अब as per the year end में जनरल एंट्री एडजस्ट करते हैं तो अक्रूअल बेसिस पे तो sir thousand dollar per month होना चाहिए, तो ट्वेल्व थाउजेंड का एक्सपेंडिचर बुक होना चाहिए। तो कंपनी यहाँ पर एक एडजस्टमेंट एंट्री पास करेगी, prepaid rent account debit three thousand. To क्या करेगी? टू अपने एक्सपेंडिचर को क्रेडिट करेगी कि नहीं? बात समझ में आ गई? एज पर दी पॉलिसी ये हो गई टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में। अब ट्वेंटी थ्री में आते हैं हम, हमें दोनों ईयर की अकाउंटिंग समझना है। कंपनी ने फिर पेमेंट कर दिया, कंपनी ने फिर से पेमेंट कर दिया, कंपनी तो कैश में जो भी पे करती है उन्होंने लेट से इस बार ट्वेल्व थाउजेंड ही पे किया। अब मुझे जो दो हज़ार तेईस की सही एंट्री बता दे, एडजस्टमेंट एंट्री में, उसको मानूँगा कि उसको सही अकाउंटिंग आती। कंपनी ने इस बार फिर से पे किया, हम चलो अमाउंट थोड़ा सा फर्क रख लेते हैं, हम इसको नाइन थाउजेंड ले लेते हैं। तो अब आपको असली जनरल एंट्री पास करते आनी चाहिए, तो तो आप में बात है कि आपको थोड़ा बहुत समझ में आता है। तो सर बहुत सिंपल सी बात है, कंपनी को एक्सपेंडिचर बुक करना है, कंपनी ने फिर से एक जनरल एंट्री पास करी होगी, क्योंकि कंपनी की पॉलिसी है कि कंपनी एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट कर देती है नाइन थाउजेंड टू कैश। कंपनी ने तो अपना काम कर दिया, लेकिन देखा जाए तो खर्चा इस साल का भी बारह हजार है, तो यहाँ पे कंपनी को एक एंट्री और पास करनी चाहिए। एक्सपेंडिचर, एक्सपेंसेस भी लिख सकते हैं, मैं एक्सपेंडिचर लिख रहा हूँ तो ऑफेंड मत हो जाना, मैंने लिख दिया ऐसे, है ना। एक्सपेंसेस लिखना चाहिए, एक्सपेंडिचर जनरली कैपिटल नेचर के खर्चों के लिए यूज करते हैं, बट मैंने लिख दिया तो अब उसको चला ले, चलने दो। टू प्रीपेड, बात समझ में आ गई कि ये जो प्रीपेड था ये इस साल हमने एडजस्ट कर लिया। देखो हमने दो साल की एंट्री को समझा, इससे कुछ कंक्लूजन निकल रहा है कि नहीं निकल रहा है? क्या कंक्लूजन निकल रहा है सर? अब कंक्लूजन भी तो ड्रॉ करना पड़ेगा ना। ये जो है, ये जो अब हम जिसको येलो और ग्रीन कर रहे हैं, ये कहाँ का आइटम है? बैलेंस शीट आइटम है। ये बैलेंस शीट सब, सबको समझ में आ गया होगा कि सर हाँ ये बैलेंस शीट की आइटम है। Three thousand, three thousand. अब अगर हम कैश बेसिस पे समझे, कैश बेसिस पे हमारा एक्सपेंडिचर कितना है, अब अगर हम और अक्रूअल बेसिस पे, ये हमको समझना बहुत जरूरी है। तो सर कैश बेसिस के अकॉर्डिंग तो हमारा एक्सपेंडिचर पंद्रह हजार है, अक्रूअल के बेसिस पे ट्वेल्व थाउजेंड है ट्वेंटी ट्वेंटी टू में। ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी।
और सर अगर हम 2023 में देखें, 2023 में तो अगेन कैश बेसिस और अक्रूअल बेसिस, तो सर अक्रूअल बेसिस तो फिर से 12,000 आना चाहिए, लेकिन यहां पर कैश बेसिस में कितना होगा, 9,000। बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? अभी बहुत कुछ है इसके अंदर, सागर में गागर भरेंगे हम अभी, ऐसी बात नहीं है, मतलब गागर में सागर भरेंगे, उल्टा बोल दिया। अभी यहां तक क्लियर है सबको कि हाँ सर आप ये कैश बेसिस और अक्रूअल बेसिस का आप हमको डिफरेंस समझा रहे थे। अभी और कुछ है तो सर हम अगर 2022 में एक बात देखें तो जो हमने कैश पेड किया था 15,000, उसमें से एक बात लेस कर दें, क्या लेस कर दें? प्रीपेड करंट ईयर, तो हम पहुंच जाते हैं अक्रूअल बेसिस पे। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट थी। बात समझ में आ गई सबको? ये बात क्लियर है? क्लियर हो तो लिखते जाना कि हाँ सर ये बात भी समझ में आ गई। और अब 2023 में कुछ और लिखें तो कैश पेड 9,000, अब यहां पे क्या करें, प्लस करें कि माइनस करें? यहां पे सर प्लस कर दिया, ऐड। अब यहां पर मुझे क्या लिखना चाहिए, ओपनिंग प्रीपेड लिखना चाहिए कि नहीं? अक्रूअल। ये भी बात आपको समझ में आ गई होगी।
पूरा क्लियर हो गया बेटा सभी को कि नहीं हुआ? पूरा देखो कहानी बनाई हमने, पूरी एक पूरी भूमिका बनाई, मतलब कि आप हर वो चीज को अच्छे से समझ सको। तो अब मैं अगर इसका यहां पर कंक्लूजन लिख दूं, conclusion expenses paid, expenses paid, और यहां लिख दूं add opening prepaid less closing pre, तो आप अक्रूअल एक्सपेंसेस फॉर दी, ये एक और बात हमने समझ ली सर। सब कलर अलग अलग कर रहा हूं ताकि आप लोग अलग अलग पहचान सको। तो क्या इसको रटने की जरूरत है सर? कई बच्चे रटते हैं जब एग्जाम में वो expenses paid, opening prepaid, closing prepaid को लेस करते हैं। अभी यहाँ पे क्लियर हो गया। तो एग्जामिनर ओपनिंग और क्लोजिंग की जगह ईयर डाल देता है। एग्जामिनर जो है वो बस ओपनिंग और प्रीपेड, तो आपको तो करंट ईयर के ऊपर फोकस करना है ना, करंट ईयर के एक्सपेंडिचर कि करंट ईयर में क्या होगा। तो आपको हमेशा एक्सपेंसेस जो हैं वो करंट ईयर के निकालने होते हैं। तो मैं अब आपसे एक जनरल एंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछूं, जनरल देखो मैं तो आपको और डिटेल समझा रहा हूं। Expenses account debit to prepaid, ये वाली जो एंट्री है ये मैंने ओपनिंग प्रीपेड एडजस्ट की है या क्लोजिंग प्रीपेड एडजस्ट की है, बस आपने ये बताना है। अगर आपने ये बता दिया तो आप बहुत अच्छा सीख गए। ये वाला, ये ओपनिंग एडजस्ट, ओपनिंग प्रीपेड को एडजस्ट किया या क्लोजिंग प्रीपेड को एडजस्ट किया, जरा सभी लोग लिखें, मैं देखना चाहता हूं क्या लिखेंगे। मैं बोलूंगा कुछ नहीं, मैं सिर्फ आंसर पढ़ रहा हूं। कितने लोग क्या लिख रहे हैं मैं उनको पहचान रहा हूं।
बहुत सारे बच्चे बोल रहे सर आपने ये क्लोजिंग प्रीपेड को एडजस्टमेंट किया, अभी भी वो सामने नहीं देख पा रहे हैं। देख लो अभी आपकी कंसेप्ट क्लियर नहीं है, इसका मतलब जो क्लोजिंग लिख रहे हैं बेटा, क्लोजिंग प्रीपेड के कारण एक्सपेंडिचर कम होता है, बढ़ता नहीं है। मैंने एक्सपेंडिचर को यहाँ पे इंक्रीज किया, ये एडजस्टमेंट है ओपनिंग प्रीपेड। ये देखो ओपनिंग प्रीपेड के कारण एक्सपेंडिचर बढ़ता है, तो यहाँ पे ये एडजस्टमेंट था। और क्लोजिंग प्रीपेड को एडजस्ट करना हो तो सही प्रोसेस समझ में आनी बहुत जरूरी है। क्लियर हो गई बात? अब आप देख रहे हो कि सर एक ही एक्सपेंडिचर को आपने समझाने के लिए ऑलमोस्ट बीस मिनट ले लिए। कि हम अक्रूअल को कैश में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो बहुत सारे बच्चे रट्टाफिकेशन करते हैं ना, फिर वो जनरल एंट्री भूल जाते हैं। तो आपको ये बात पे क्लियर हो गई। अब आज के बाद आपको प्रीपेड की जनरल एंट्री में कोई घुमाने की कोशिश करे, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ plus minus adjustment next year current year, तो मेरे हिसाब से ये लेक्चर अगर आपने बहुत अच्छे से समझ लिया है, एक एक्सपेंडिचर को समझाने के लिए हमने ट्वेंटी मिनट्स ले लिए, तो आई डोंट थिंक सो कि आज के बाद आपको प्रीपेड एक्सपेंसेस की adjustment journal entry current year next year में कोई प्रॉब्लम आनी चाहिए। क्लियर है सभी को ये बात? अब मैं इसका एक टेक्निकल एग्जांपल बना लेता हूँ, देखते हैं कि आप लोगों को वाकई क्लियर है कि नहीं। सुपर टेक्निकल एग्जांपल बना लेता हूँ। एग्जाम्पल, हमने वही प्रॉपर्टी रेंट पे ली है, इस बार हमने प्रॉपर्टी ली है फर्स्ट जुलाई को। अब आप अपना दिमाग लगा लेना, one thousand dollar per month rent, और हमने रेंट पे कर दिया है ट्वेल्व थाउजेंड या सिक्सटीन थाउजेंड का हमने पे कर दिया, ये हमने पेड कर दिया, हमने ये पेड लिखा, ये हमने बात करी टू, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में।
अब 2023 में, 2023 के फर्स्ट जनवरी की बात आ गई, ठीक है, तो हमने पे कर दिया है यहाँ पर 2000। एक सेकंड मुझे सोचने दो, मुझे क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा बनाना है ना। फाइव हंड्रेड डॉलर हमने फाइव हंड्रेड डॉलर पे। चलिए सारी जनरल एंट्री बता दो बेटा, सारी की सारी जनरल एंट्री 2022 की भी बता दो। As per the policy company expenditure account में डेबिट करती है। अब आपको 2022 और 2023 की जनरल एंट्री पता होनी चाहिए। अगर आपकी जनरल एंट्री में मास्टरी नहीं है बहुत दिक्कत आने वाली है आपको। जनरल एंट्री ही पास होने की सीढ़ी है। मौका दिया है आपको 2-3 मिनट का, सोच के लिखना आप। कुछ स्टूडेंट ने देने की कोशिश की है, लेट्स बिगिन। सर हम तो 2022 के अकॉर्डिंग पहले जनरल एंट्री पास करते हैं। Expenses account debit to cash. Company का तो सिंपल सी पॉलिसी है कि वो ये काम कर देती है, उन्होंने उठा के 16,000 पे कर दिया, हमने यहाँ पे पे कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है। हमें पता है कि थाउजेंड डॉलर जिस दिन से हमने प्रॉपर्टी किराए पे ले ली, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, हमारे लिए खर्चा तो 6000 का, मतलब हमने 16 पे कर दिया तो एक्स्ट्रा हमने पे कर दिया 10,000। तो अब हमें 10,000 को प्रीपेड में डालना पड़ेगा। Prepaid expenses 10,000 to expenses. ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अब ये एंट्री हो गई आपकी 2022 में। ये कब हुई है? 2022 में। अब 2023 की बात करते हैं तो यार कंपनी अपनी लायबिलिटी निकालेगी ना, बोले यार पेमेंट तो अपने को 12,000 करना है, खर्चा 12,000 का है, लास्ट ईयर हमने 10,000 एक्स्ट्रा पे कर दिया था तो 2,000 अभी भी पे करना चाहिए, बट हमने तो 500 ही पे किए। इसका मतलब 1500 हमारा आउटस्टैंडिंग है, जिसको सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं अक्रूड एक्सपेंसेस।
ये निकालना था आपने। बात समझ में आ गई? तो अब हम 2023 में जाएँगे। कंपनी की एक ही पॉलिसी है, कंपनी उठा के एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट करती है, जो पे करती है वो 500 टू कैश, वो उन्होंने फिर से कर दिया, हमने 500 यहां डाल दिए, हम चुप हो गए। अब हमको एडजस्टमेंट एंट्री ईयर एंड पे पास करनी, हमें पता है कि एक्सपेंडिचर अभी हमें और डेबिट करना है, तो एडजस्टमेंट एंट्री हम आपसे सीखा, मैं आपको सिखा रहा हूं एडजस्टमेंट एंट्री और अक्रूअल और उसके साथ में। तो सर एक्सपेंसेस अब यहाँ पे और बुक होना चाहिए 11,500 से। हाँ सर, तो इसमें से हमने टू प्रीपेड, प्रीपेड से 10,000 एडजस्ट कर लिया, जो एक्स्ट्रा पे, पे किया था ना, ये, ये प्रीपेड खत्म कर दिया, एक डेबिट था ये क्रेडिट हो गया। टू अक्रूड, तो ये कितना हो गया सर, 15। तो ये हमारी एंट्री होगी 2023 के ईयर पे। बात समझ में आ गई? तो सोचिए कि कितना आपको, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। एंट्री आदमी कितनी भी घुमाते फिरे, आपका एक दिमाग क्लियर होना चाहिए। कितने लोगों ने ये एंट्री करी थी, वो हैंड रेस कर दो बेटा, वो ईमानदारी से हैंड रेस कर दें कि सर हमसे ही हो गई थी, तो ये क्लियर हो गई, कुछ बच्चों ने कर दिया, लेकिन मजा आ गया होगा आपको सोच के कि हाँ सर इस तरीके से करना। क्या इस तरीके से सोच पा रहे हैं, इस तरीके से कितने लोग सोच पा रहे हैं? मैं तो ये जानना चाहता हूं कि हाँ इस तरीके की थॉट प्रोसेस आपके दिमाग में डेवलप हो रही है नहीं हो रही, क्योंकि इस क्लास का पर्पस कुछ अलग है। ये ट्रेडिशनल क्लासेस जैसी क्लासेस नहीं है कि कुछ भी हम सिर्फ आपको कंटेंट पढ़ा दें आपको समझ आए ना, ये नहीं, हम आपके कॉन्सेप्ट को डेवलप कर रहे हैं। तो आज का जो थीम थी वो अक्रूअल बेसिस पे एक्सपेंसेस की अकाउंटिंग सीख रहे हैं आप। नाम कुछ भी लिख सकते हैं, accrued expenses, outstanding, rent payable, whatever you can use, all the terminology are same. तो सर ये हम एक बात और सिंपल लैंग्वेज में सर कि मतलब accrued expenses, outstanding और क्या बोल रहे हैं इसको, पेबल। ये तीनों टर्मिनोलॉजी एक ही है। ये यूएस गैप यू टर्मिनोलॉजी यूज करता है ज्यादातर, यूएस गैप ये वाली। आउटस्टैंडिंग इंडिया वाले करते हैं, आपको और कहीं देखने को नहीं मिलेगा। पेबल जनरली एक्सपेंडिचर के लिए भी कर लेते हैं। तो अगर आप एक, आप देखिए कई बार बच्चे जो है ना वो financial accounting and reporting subject को इसलिए पास नहीं कर पाते क्योंकि वो उनको बुक में समझ में नहीं आता, सिर मार मार के आप ढूंढ लो तो भी आपको कॉन्सेप्ट इस तरीके की जनरल एंट्री थोड़ी देखने को मिलेगी। इस तरीके की जनरल एंट्री एग्जाम में पूछी जाती है, फिर आप अपने आप को ज-, क्योंकि study process, this is called the study process, ये आपको प्रोसेस सही पता होनी चाहिए एक्सपेंडिचर की अकाउंटिंग की। अगर आपने इस तरीके से सोचना शुरू कर दिया तो आपके क्वेश्चन गलत होंगे ही नहीं। तो सर हम यहां पर और कंक्लूजन लिखें, इसका मतलब अब हम 2023 के बारे में बात कर रहे हैं, तो हमने यहां पे क्या किया बेटा, एक्सपेंसेस पेड कितने किए थे, 500, ये तो पे है। ऐड क्या कर रहे हैं हम, ओपनिंग, ओपनिंग क्या, मैं ओपनिंग को लास्ट ईयर प्रीपेड भी लिख सकता हूं, बात एक ही है। और यहां पे मैं एक और चीज ऐड कर रहा हूं, क्लोजिंग अक्रूड एक्सपेंस। तो ये प्लस माइनस कई बार आ जाते हैं, बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि अच्छा उन्होंने प्लस क्यों कर दिया, माइनस क्यों कर दिया। तो हम यहां पर क्या बोलेंगे, ये बात समझ में आ गई आपको? तो सर इसका वाइस वर्सा भी तो हम कुछ सोच सकते हैं। तो closing accrued expense, closing expenses जो हैं वो अक्रूड हुए हैं, तो ओपनिंग क्या हो जाएंगे? ओपनिंग अगर आउटस्टैंडिंग होते तो वो लेस हो जाएंगे। क्यों होंगे, इसका क्या लॉजिक है? सर वो एक्सपेंडिचर लास्ट ईयर ही बुक हो चुका था। इसका भी एग्जांपल दे देते हैं आपको ताकि आप बोलो कि हाँ सर एक्स, इसका भी एग्जांपल दे देते हैं कि लेस क्यों हो जाएंगे। चलो वही सेम एग्जांपल हम बना लेते हैं। हमने प्रॉपर्टी ली फर्स्ट जुलाई को, फर्स्ट जुलाई को ली, थाउजेंड डॉलर हमारा पर मंथ रेंट था, हमने पेड किया है फोर थाउजेंड डॉलर, ये हमने पेड किया। ये हम ट्वेंटी ट्वेंटी टू की बात कर रहे हैं कि हमने प्रॉपर्टी फर्स्ट जुलाई को ली, थाउजेंड डॉलर पर मंथ था, पेड हम फोर थाउजेंड कर रहे हैं। अब ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में हम आ रहे हैं, उस प्रॉपर्टी का रेंट हमने जो पेड किया है, तो अब मैं थोड़ा सा और यहां पर आप लोगों को कंफ्यूजन में डालने की कोशिश कर रहा हूं, अट्ठारह हजार पे कर दिया, एटीन थाउजेंड डॉलर पेड कर दिया। सेम पॉलिसी, चलिए जरा दो हज़ार बाईस और दो हज़ार तेईस की जनरल एंट्री आप आपको बताना है और फिर इसका कंक्लूजन हम बताएंगे आपको। आपको एक दो मिनट मौका दिया। चलिए तो हम समझते हैं सर दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी टू की जनरल एंट्री करो सर आप। तो सर ट्वेंटी ट्वेंटी टू की जनरल एंट्री कर रहे हैं हम। हमने क्या बोला, कंपनी ने पेड किया फोर थाउजेंड, तो कंपनी तो सीधे एंट्री पास करती है expenses account debit four thousand. Yes sir, company ने एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट किया four thousand to cash, cash लिख लो, बैंक लिख लो, बात एक। अब देखा जाए तो अक्रूअल बेसिस पे हमारा एक्सपेंडिचर सिक्स थाउजेंड होना चाहिए, तो हमें एक एडजस्टमेंट एंट्री पास करनी पड़ेगी। एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट टू थाउजेंड, क्यों सर? क्योंकि थाउजेंड डॉलर के हिसाब से सिक्स थाउजेंड होना चाहिए, तो अभी तो कंपनी नहीं। टू यहां डालेंगे अक्रूड एक्सपेंस। ये बात समझ में आ गई, क्लियर है सभी को? ये ट्वेंटी ट्वेंटी टू की जनरल एंट्री हो गई। अब ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आते हैं, तो कंपनी की एक सिंपल पॉलिसी एक्सपेंसेस में डाल देती है कंपनी, तो गलत करती है कंपनी, डाल दो टू कैश। ये तो कंपनी की पॉलिसी है कि वो उन्होंने जो भी पेमेंट करना उठा के डाल देना पेमेंट करते समय। हमें एडजस्टमेंट एंट्री पास करना है।
जो सीपीए के बच्चे अभी फार की क्लास जो अभी अटेंड नहीं कर रहे ना, बाद में उनको रियलाइज होगा ये एंट्री जब करते आएँगे। ये फंडामेंटल सेशन में बार बार बोल रहा हूँ, जब US CPA के बच्चे FAR सब्जेक्ट पढ़ने आएँगे तब उनको रियलाइज होगा कि सर ये एंट्री आपने इतनी डिटेल समझा दी थी, हमसे क्यों नहीं बन रहे, तो वो नहीं आ रहे हैं लाइव क्लास में। चलो ठीक है, रिकॉर्डेड में देखते नहीं देखते। कितने सीपीए के बच्चे आज लाइव में आए, जरा हैंड रेज करना। बाद में रियलाइज होगा ना उनको, इसलिए मैं देख लूँ ना, जो बाद में बोलेंगे सर हमको सर दिक्कत आ रही है इस प्रकार की जनरल एंट्री में, तो मैं याद दिलाऊँगा। एक्सपेंसेस 18,000 हमने सर पे कर दिया, कैश में हमने 18,000 यहाँ पे क्रेडिट कर दिया। अब हमें एडजस्टमेंट एंट्री पास करना है। तो सबसे पहले जो लास्ट ईयर का अक्रूड था वो कंपनी क्या करेगी, खत्म करेगी, तो अक्रूड को डेबिट किया जाएगा 2000। और ये अक्रूड एक्सपेंसेस जो है हमने एक्सपेंसेस पेड में से ही बाहर करना है, क्योंकि देखा जाए तो हमने तो 18,000 डाल दिया, तो हमने लेकिन ये 18,000 एक्सपेंसेस का नहीं, ये 2,000 का था, ये बात समझ में आनी चाहिए। तो अभी भी एक्सपेंसेस अकाउंट में कितना पड़ा है, अभी भी एक्सपेंसेस अकाउंट में कितना अमाउंट पड़ा हुआ है, 4,000। तो सर एक्सपेंडिचर तो 12,000 बुक होना चाहिए था, अभी भी 16 पड़ा हुआ है, ये बात समझ में आती है नहीं आती है? सर 12 कैसे बुक होना चाहिए बेटा, थाउजेंड डॉलर इंटू ट्वेल्व, अभी भी 16 पड़ा, तो कितना और कम कर लें, कितना? तो सर सीधी बात है कि हमें एक और एंट्री पास करनी पड़ेगी, प्रीपेड टू। बात समझ, इसकी एक कंबाइंड एंट्री पास कर सकते थे, इन दोनों की दो एंट्री करने की जगह कंबाइंड एंट्री क्या हो जाएगी, इसकी कंबाइंड एंट्री कर सकते हैं, कंबाइंड। क्या करना है सर, ये अक्रूड एक्सपेंसेस भी रहने दो, इसको उठा के देखो ये यहाँ पे डाल दिया मैंने, ये 4,000।
और एक्सपेंसेस पेड चार और दो छह क्रेडिट कर दो, ऐसा भी कर सकते इसको बोलते कंबाइंड। लेकिन आपको लॉजिक से सारी एंट्री आनी चाहिए, इसीलिए मैं ये समझा रहा हूं। तो आप सेपरेटली करो। अब कई बच्चे पूछ रहे थे चार हजार कहां से आ गया, तो चार हजार का कैलकुलेशन समझ लो। टोटल पेड एटीन थाउजेंड, इसमें से लास्ट ईयर का कितना पेड किया, लास्ट ईयर कितना बकाया था ये बताओ मुझे। लास्ट ईयर का टू थाउजेंड बकाया था कि नहीं, वो पे किया होगा आपने। आपने एक्स्ट्रा कितना पे कर दिया है एक्स्ट्रा, इस साल आपको एक्चुअल में खर्चा कितना देना चाहिए, थाउजेंड डॉलर के अकॉर्डिंग ट्वेल्व थाउजेंड, तो आपने तो कितना अभी भी, अभी भी कितना बचा बैलेंस, अभी कितना बचा देखा जाए तो बैलेंस यहाँ पे सिक्सटीन बचा हुआ है। देखा जाए तो अक्रूवल के अकॉर्डिंग एक्सपेंसेस कितना होता है, वो तो सर ट्वेल्व ही होता है। तो आपने जो एक्स्ट्रा पे किया है उसको क्या बोलते हैं, तो ऐसे आया चार हजार। तो सर नट शेल में आप ये कहना चाहते हो कि एक्सपेंसेस पेड में ऐड हो जाएगा current year accrued oblique outstanding, नाम एक ही है क्योंकि, लेस हो जाएगा ओपनिंग, ओपनिंग क्या आउटस्टैंडिंग प्रीपेड क्या कर दें, ओपनिंग ऐड कर दें, लेस हो जाएगा ओपनिंग अक्रूड, ऐड कर दीजिए सर ओपनिंग प्री पेड और लेस कर दीजिए क्लोजिंग प्री, तो ये जो बन जाएगा इसको बोलेंगे expenses on the basis of, ये कंक्लूजन था। लेकिन ये कई बच्चे रट के जाते हैं कि सर इसको प्लस कर दो, उसको माइनस कर दो, और एग्जामिनर कुछ और पूछ ले तो फिर हम कंफ्यूज होते फिरते।
ये क्लोजिंग प्रीपेड क्यों माइनस किया, यहां लिख लो, belong to next year. Prepaid अगले साल का, अगले साल का पे कर दिया, इसलिए यहां से माइनस किया। Opening prepaid belongs to this year, और ब्रैकेट में लिख लो पेड लास्ट ईयर, इस साल तो पे किया नहीं फिर भी प्लस कर दिया। Current year outstanding belong to current but still not paid, यही होता ना करंट आउटस्टैंडिंग मतलब belongs to current but not paid है, इसलिए हमने यहाँ पे क्या कर दिया, इसमें तो जुड़ा नहीं है वो, तो यहां से प्लस कर दिया। और ओपनिंग क्यों लेस किया, Belong to last year but paid in current year. अब बताओ इतना डिटेल में कौन समझाएगा आपको कि और कौन सी बुक समझाएगी, कहीं किसी बुक में नहीं मिलेगा ये। तो ये था एक्सपेंसेस ऑन अक्रूअल। अब इसी का उल्टा कर दें तो, तो किस पे बदल देंगे, ये सारी चीजों को, इसको लेस कर दो, इसको ऐड कर दो, इसको लेस कर दो, तो ये आ जाएगा। तो आज तो सर हमने एक्सपेंसेस की पूरी अकाउंटिंग को accrual, cash, adjustment, general entry सब के हिसाब से समझ लिया। अब पूरा ऑलमोस्ट मैंने आपको 50 मिनट में एक्सपेंसेस की पूरी अकाउंटिंग सिखा दी, एक्सपेंसेस की, अक्रूड, आउटस्टैंडिंग। अभी मैंने इसमें इनकम वाले लेक्चर को आज कंसिडर, क्योंकि अगर आज मैं इनकम कर लूंगा तो आपको कंफ्यूजन बढ़ जाएगा कि सर इनकम में कंफ्यूज हो गए। तो अब आप क्या करना, इस लेक्चर को पूरा का पूरा देखना और अपने हिसाब से फिगर बना के देखना। और कल मैं आपसे एक टेस्ट लूंगा, कल या अगले हफ्ते एक मॉक टेस्ट मैं आपसे लेना चाहूँगा इस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर टॉपिक का, जिससे कि आपके कंसेप्ट कितने क्लियर हैं ये मैं चेक कर सकूँ। अगर आप इस लेक्चर, इस, इस पर्टिकुलर टॉपिक का एक मॉक टेस्ट होगा, उसमें अगर आपने पास हो गए, आप पूरे अच्छे से रिवाइज करके आना। कमिंग संडे में आपका इसका टेस्ट लेने वाला हूँ, पहले एडवांस में बोल रहा हूँ, कमिंग सैटरडे या संडे नेक्स्ट। अभी जो हमारी एक और क्लास होगी उसमें तो मैं आपको पढ़ाऊँगा। सो, बहुत सारे बच्चे चैट लिख रहे हैं, कईयों की चैट नहीं पढ़ पा रहा हूँ मैं, तो इस स्पेसिफिकली मुझे मेल कर देना अगर किसी की कोई चैट का आंसर नहीं। सर अक्रूड कंसेप्ट, हाँ मैं कंसेप्ट आपका जो टेस्ट लूँगा वो आज की और कल के लेक्चर। हाँ बिल्कुल मल्हारी कंसोलिडेटेड एंट्री मार सकते हैं, कंसोलिडेटेड एंट्री भी आप कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर और कल के लेक्चर के अकॉर्डिंग मैं आपका एक फुल टेस्ट बनाऊँगा और वो आप सभी को लाइव आके देना होगा, लाइव क्लास में देना होगा और आपको उसका पेपर सबमिट करना होगा। अगर आपने इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीख लिया, दो क्वेश्चन पूछूँगा एक घंटे के, कमिंग सैटरडे, कमिंग सैटरडे या संडे जो भी डेट होगी, अगर आपने उस टेस्ट को पास कर लिया, इसका मतलब आपकी अक्रूवल और एक्सपेंसेस और इनकम की अकाउंटिंग पूरी अच्छी हो चुकी है। और अगर आप उस, जैसे आप बोलते थे हमें प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन चाहिए, तो ये इसी, इसी प्रकार से मैं आपको दो क्वेश्चन दूँगा, उसका आप सोल्यूशन करेंगे, मैं देखूँगा गलती हुई है कि नहीं, और उसका स्टैंडर्ड सोल्यूशन भी मैं आपको पहले से बना के दूँगा। तो आप आज का लेक्चर बड़े अच्छे आराम से देखना। अक्रूड का मतलब सर, अक्रूड मतलब आउटस्टैंडिंग, मतलब अभी हमने पे नहीं किया, लायबिलिटी हमारे ऊपर आ चुकी है। कल आएगा डेफर्ड एक्सपेंडिचर से, डेफर्ड एक्सपेंडिचर को हम कल डेफर्ड वर्ड को भी समझाएँगे आपको। नेक्स्ट लेक्चर में आपको डेफर्ड, अनअर्न्ड, आउटस्टैंडिंग ये सारा का सारा कॉन्सेप्ट समझाएँगे। और अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया तो बैलेंस शीट डेट पे कोई भी एडजस्टमेंट ऐसा आपसे नहीं होगा। हाँ, अक्रूड का हम ये कह सकते हैं due but not paid, incurred but not paid ये भी कह सकते हैं।